हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं पारस और आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर दो इशू पर चर्चा करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला इशू है SOUTH CHINA SEA के ऊपर है आपका, ठीक है। पहला इशू SOUTH CHINA SEA के ऊपर है। इसमें यूएस और चाइना किस तरीके से एशियन कंट्रीज में अपनी प्रेजेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं और उनके बीच में क्या स्ट्रगल चल रहा है और अभी ये करंटली ये न्यूज़ में क्यों था, पूरा इसको डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट, उसके बाद हम देखेंगे जो आपका FCRA ACT है NGO के ऊपर, ठीक है, NGO के ऊपर जो रेगुलेशंस फॉरेन कंट्रीब्यूशन जो एक्ट है बेसिकली आपका, उसने जो NGO के ऊपर रेगुलेशंस लगाए हैं तो उससे कुछ एक्सपर्ट्स यहाँ पर कह रहे हैं कि जो सरकार है बेसिकली वो NGO को नष्ट करने की कोशिश कर रही है। तो इस एडिटोरियल में हम ये पूरा समझेंगे क्या ये रियलिटी में ऐसा ही हो रहा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देखें, सबसे पहले हम देखने वाले हैं NGO का इशू। NGO का इशू आखिरकार है क्या, राइट। NGO का इशू यहाँ पर है क्या? यहाँ पर अभी आपको पता है कि कुछ समय पहले यहाँ पर गवर्नमेंट यहाँ पर FCRA ACT लेकर आई थी। FCRA ACT के अंदर में यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या क्या प्रावधान किए हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए आप FCRA ACT के अंडर में बेसिकली एक लेवल्स ऑफ विजिलेंस बढ़ाने के लिए, ठीक है, और जितनी भी इंफॉर्मेशंस हैं NGO की वो सारी प्राप्त करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक सेंट्रलाइज्ड सिस्टम चालू कर दिया कि उन्होंने कहा कि सबसे पहली बात तो जो आपके जो बैंक अकाउंट होंगे वो आपके एक ही जगह पर होंगे, एक ही ब्रांच में होंगे, ठीक है, वो स्टेट बैंक की आपकी ब्रांच में होंगे। यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए जिसमें आपका फॉरेन कंट्रीब्यूशन आपका आएगा। उसके अलावा और कहीं पर भी फॉरेन कंट्रीब्यूशन की लेने की परमिशन नहीं है। सेकंड चीज़ इसमें क्या बोली गई, सेकंड चीज़ इसमें बोली गई है यहाँ पर कि साथ ही साथ जो आपका पैन अकाउंट, पैन नंबर जो है आपका, पैन नंबर, आधार नंबर और उस NGO में जितने इंडिविजुअल मेंबर्स हैं सबसे लिंक्ड होना चाहिए। सारे अकाउंट नंबर वगैरह यहाँ पर आपको लिंक होने चाहिए, PAN account, PAN number, Aadhaar number और जितने भी आपके इंडिविजुअल मेंबर्स हैं उस NGO में सबके अकाउंट की डिटेल्स यहाँ पर होनी चाहिए। तो इसी को लेकर यहाँ पर एक इशू क्रिएट हो रहा है, जैसे कि FCRA ACT के अंदर में जिस तरीके से ये प्रावधान लेकर आए हैं तो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं यहाँ पर ये सब क्यों हो रहा है, ये सब कहीं ना कहीं यहाँ पर ये सारी टेस्ट करेंगे कि कहाँ कहाँ से फंड आ रहा है और ट्रेस फंड कहाँ कहाँ से आ रहा है। चलो ठीक है, वो आप ट्रांसपेरेंसी लेके आ रहे हो। बेसिकली ये एडिटोरियल जो है वो आपका क्रिटिकल है, बहुत ज़्यादा एंटी गवर्नमेंट है। जो भी स्टेप्स मैं यहाँ पे बताऊंगा वो एंटी गवर्नमेंट द हिंदू ने यहाँ पर कवर अप कर रखे हैं, ठीक है। तो आप हैंडल कर रहे हो वो ठीक है, लेकिन किस पर्पस से इतना ज़्यादा आप जो रेगुलेशन यहाँ पर लेके आए हैं उसका कारण क्या है, ठीक है। यहाँ पर NGO का पर्पस बताया गया है, जैसे कि यहाँ पर एक्सपर्ट्स ने कहा NGO का पर्पस क्या होता है, NGO को हमें क्यों चाहिए होता है। NGO हमारी जरूरत इसलिए है क्योंकि जहां गवर्नमेंट नहीं पहुंच पाती है ना, वहां पर NGO सर्विस प्रोवाइड करती है, पहला पॉइंट। दूसरा क्या है, ये कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाती है, गवर्नमेंट को इफिशियंट बनाती है, गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाती है। तो इतने ज़्यादा रेगुलेशंस जहाँ पर NGO का काम क्या है, सर्विस प्रोवाइड कर रही है, उस पर इतने ज़्यादा रेगुलेशंस क्यों लगाए गए? रिसेंटली अभी ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अगर आप देखें जो मिशनरीज ऑफ चैरिटी करके एक NGO है जो कि स्टेबलाइज किया गया था मदर टेरेसा के द्वारा, वो न्यूज़ में था, उसकी जो परमिशन है वो कैंसिल कर दी गई। ओके, अंडर FCRA उसकी परमिशन कैंसिल कर दी गई। साथ ही साथ डैशबोर्ड पर अगर आप देखेंगे, ये लिंक दी गई है, डैशबोर्ड पर जाके आप देखेंगे तो सत्रह हजार जो एक्टिव ऑर्गेनाइजेशन है उन्हें परमिशन मिली है या नहीं मिली है वो मार्च 2022 को पता पड़ेगा, और तैंतीस हजार ऑर्गेनाइजेशन ऐसे हैं जो परमिशन खो चुके हैं। तो यहाँ पर इसी को देखते हुए एक्सपर्ट्स ने यहाँ पर कहा है कि ये बेसिकली एक ऑर्गेनाइज पैटर्न है, ये एक organise attack on civil society, civil society को खत्म करने का सरकार के द्वारा एक पहलू है, सरकार के द्वारा एक स्टार्टिंग है जहां पर वो जितने भी सिविल ऑर्गेनाइजेशन है उन्हें खत्म करना चाहता है। इसके बाद इन्होंने कहा है the amendments in the FCRA that restricted the ability to sub grant killed many of the organisation working in very remote areas. तो ये कह रहा है कि FCRA के अंडर में जो एक इन्होंने ये लेकर आए हैं ना रेस्ट्रिक्शंस ग्रांट्स के ऊपर, इस वजह से जो NGO कई सारे रिमोट एरियाज में जहां गवर्नमेंट की सर्विस नहीं पहुंच पाती थी वो NGO अब खत्म हो गए हैं। ओके, वो NGO खत्म हो गए हैं, उनके पास अब कोई इंटरनेशनल फंडिंग बची नहीं, उनके पास पैसा आ नहीं रहा है। तो ये कई सारे NGO यहाँ पर खत्म हो गए सिर्फ गवर्नमेंट की एक जिद के कारण, या फिर गवर्नमेंट ये बताए कि आप इतना सारा कड़क जो लेकर आए हैं वो सारे NGO पर रेगुलेशन का सिर्फ यही एक तरीका नहीं होता है। हालांकि मैं आपको फिर बता रहा हूँ ये पूरा एंटी गवर्नमेंट है आपका, इस वजह से ये सारे पॉइंट्स यहाँ पर बोले गए हैं। आफ्टर that इसमें क्या हो रहा है कि गवर्नमेंट ने NGO के ऊपर इतने सर्विलेंस लगा रखे हैं, इतनी ज़्यादा डाटा यहाँ पर प्रोवाइड करने को कहा गया है कि आप ये अकाउंट्स की डिटेल्स देंगे, ये सारी चीज़ें करेंगे, तो अब वो NGO बेसिकली आपके गवर्नेंस का काम करेगा। ऑथर यहाँ पे कहता है NGO यहाँ पे गवर्नेंस का काम करेगा या फिर जो गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट है ये सारे डेटा वगैरह पर ध्यान देगा। NGO यहाँ पर ध्यान किस चीज़ पर दे, तो कहीं ना कहीं इससे क्या हो रहा है, जो लास्ट अंत्योदया, जो लास्ट एम होता है NGO का, अंत्योदया क्या होता है कि अंत्योदया होता है कि एक आखिरी आदमी तक फैसिलिटीज को प्रोवाइड करना। ओके, उस ठीक है, अंत्योदया बेसिकली जो last man service provide provide करना है जिसको, तो बेसिकली जो एक बेसिक प्रिंसिपल है NGO का वो फुलफिल यहाँ पर नहीं हो रहा है ड्यू टू गवर्नमेंट की जो FCRA टाइप के आप रेगुलेशंस लेकर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ये क्या कर रहा है, ऑथर के हिसाब से गवर्नमेंट यहाँ पर जो आपका NGO वगैरह है, सिविल सोसाइटीज वगैरह हैं, उनको ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। अब बात यह आती है कि फंडिंग का इशू है क्यों, NGO को फंडिंग आखिरकार चाहिए क्यों है। तो यहाँ पर ऑथर सिंपली कहता है कि NGO को फंडिंग इसलिए चाहिए जैसे कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो काम कर रही हैं फॉर अच्छे पर्पस के लिए, जैसे डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स या रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, इनको आप देखें इंटरनेशनली फंडिंग मिलती है। ऐसा नहीं है कोई एक कंट्री इनको फंडिंग कर रहा है, कई सारी कंट्रीज इनको फंडिंग करती हैं।
उसी तरीके से एक जयपुर का भी आप देखें, जयपुर की भी एक है यहाँ पर भगवान महावीर विकलांग सहायता समिति, यहाँ पे भी आप देखें ये जयपुर में है, लेकिन इसको ऑल ओवर द कंट्रीज इसको यहाँ पर फंडिंग मिलती है। और अगर आप इस तरीके से आप FCRA टाइप के अगर रेगुलेशंस यहाँ पर लेकर आएँगे तो ये फिर NGO, वो पैसा कहाँ से आएगा NGO के पास और वो काम कैसे कर पाएँगे। पूरा आर्टिकल ये है, मतलब कि इसमें क्या क्या इशू राइज किए गए हैं FCRA के ऊपर, जो आपने यहाँ पर बेसिकली बैंक अकाउंट लेके आना है, स्टेट बैंक में ही खुलना चाहिए, वो भी दिल्ली में खुलना चाहिए, पैन आधार नंबर ये ऑडिट करना है आपको, ये सारी ऑडिट के डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सबमिट करना है। तो ये सारी जो चीज़ें हो रही है ना, कहीं ना कहीं जो गवर्नेंस का पर्पस है NGO का, सिविल सोसाइटी का जो एक एम होता है अंत्योदया, लास्ट मैन तक सर्विस प्रोवाइड करना अपनी, वो कहीं ना कहीं फुलफिल नहीं हो पा रहा है। ओके, मैं फिर बोलता हूँ, इतना ज़्यादा एंटी गवर्नमेंट आप पेपर में नहीं लिखेंगे, बहुत ही ज़्यादा एंटी गवर्नमेंट है, इसका आपको बैलेंस व्यू पेपर में लिखना होगा। नेक्स्ट जो मैंने आपको बताया था SOUTH CHINA SEA का, ठीक है, SOUTH CHINA SEA में क्या हो रहा है यहाँ पर, अभी जो ब्लिंकन्स हैं, ओके, ब्लिंकन्स जो है सेक्रेटरी हैं वहाँ के, the secretary of state visited South East Asian countries में इन्होंने यहाँ पर क्या किया, विजिट किया, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में विजिट किया। कहाँ कहाँ पर विजिट किया इन्होंने, ये विजिट किया इन्होंने इंडोनेशिया में, ठीक है, यहाँ मलेशिया में किया और इनको थाईलैंड जाना था। यहाँ पर तो विजिट कर पाए, लेकिन थाईलैंड जब ये विजिट कर रहे थे तो ये वहाँ पर रुक नहीं पाए, सिर्फ कुछ पल के लिए थाईलैंड गए क्योंकि इनके एक मेंबर को यहाँ पर कोरोना हो गया था, उस कारण से थाईलैंड नहीं रुक पाए। अब इंडोनेशिया की जैसे इन्होंने साउथ ईस्ट एशियन की विजिट की सेक्रेटरी बनने के तुरंत बाद ही, तो ये कहीं ना कहीं मिस्टर बाइडन का जो यूएस के प्रेसिडेंट है, कहीं ना कहीं वहाँ की पॉलिसी को दिखा रहा है कि वो क्या सोच रहे हैं, वो साउथ ईस्ट एशियन नेशन के लिए, वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कितनी इंपॉर्टेंस है, कहीं ना कहीं ये मैसेज यहाँ पर आ रहा है। यहाँ पर आने के बाद एक यूनिवर्सिटी में, इंडोनेशिया की यूनिवर्सिटी में यहाँ पर ब्लिंकन ने यहाँ पर क्या किया, ब्लिंकन ने एक स्पीच देते समय फाइव कोर प्रिंसिपल्स यहाँ पर दिए गए। अब वो पांच कोर प्रिंसिपल्स क्या थे हमें जानने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, वो उनका एम देखते हैं मल्टीपल उनका क्या था। वहां पर उन्होंने कहा, उन्होंने कहा क्या कि यूएसए का मेन एम, यूएसए का मेन एम CHINA को हराना या CHINA को आ, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि CHINA को हराना है, यूएसए का कहीं ना कहीं ये एम नहीं है। हालांकि एक कारण है बट ये कंप्लीटली यू एम नहीं है। यूएस क्या चाहता है, यूएस चाहता है कि इंडो पैसिफिक के रीजन में एक इमर्जिंग पार्टनर के रूप में आपके सामने आए, ठीक है, एक इमर्जिंग पार्टनर के रूप में आपके सामने आए, आपके साथ काम करे। यूएस का मेन एम ये है कि आप यूएस का कोई कंटेस्ट करने का कोई विचार नहीं है CHINA के साथ।
यहाँ पे फिर चाइना को उन्होंने बताया कि चाइना का आप थ्रेट देखें कितना ज़्यादा है, चाइना किस तरीके से कितना ज़्यादा बीजिंग की जो पॉलिसी है एग्रेसिव है। चाइना नॉर्थ ईस्ट एशिया से लेकर साउथ ईस्ट एशिया तक एग्रेसिव हो गया, मेकोंग रिवर से लेकर Pacific island, even open Pacific open sea को भी चाइना अपना कहता है। हर कंट्रीज के साथ उसका लैंड डिस्प्यूट चल रहा है, हर कंट्रीज की लैंड को अपना बोलता है। इसके बाद उसकी डिस्टोर्टिंग ओपन मार्केट, मतलब कि अपनी जो लोग हैं उनको सब्सिडी देकर दूसरे कंट्रीज के मार्केट में अपनी आ, सामान को डंप करवाता है। ओके, तो ये क्या हो रहा है, उस कंट्री के मार्केट को बेसिकली डिस्टॉर्ट कर देते हैं। साथ ही साथ अपने साथ अगर उनकी कोई बात नहीं मानता है, जैसे कि वो एक ब्लैंक चेक पॉलिसी खेलते हैं और उसके बाद उनकी कोई बात नहीं मानता है तो वहां से एक्सपोर्ट करना बंद कर देते हैं, वो किसी भी डील से पीछे हट जाते हैं। तो कहीं ना कहीं चाइना का क्या है, कहीं ना कहीं चाइना का एग्रेसिव नजरिया दिखा रहा है कि चाइना कितना बड़ा थ्रेट है इंडो पैसिफिक रीजन के लिए। इसके बाद यहाँ पर ऑथर, इसके बाद यहाँ पर ऑथर क्या कहता है, ऑथर कहता है कि इस समय क्या है, बेसिकली चाइना हो गया और यूएसए दोनों ही एशियन नेशन को अपनी अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, दोनों ही मल्टीपल यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो पाए। चाइना किस तरीके से कर रहा है, चाइना अपना जो उसका ओ बी ओ आर प्रोजेक्ट है उसके तहत यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है। यहाँ पर यूएस भी पीछे नहीं, यूएस यहाँ पर आप देखेंगे multiple profile, high profile visits कर रहा, कर रहा है यहाँ पर। साथ ही साथ जैसे कि चाइना का ओ बी आर प्रोजेक्ट है, इसी तरीके से यूएस का यहाँ पर build back, build back better world initiatives है, ब्लू डॉट नेटवर्क है, इसके तहत वो चाइना भी, यूएस भी यहाँ पर साउथ ईस्ट एशियंस में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। साउथ ईस्ट एशिया की अगर हम बात करें तो दोनों कंट्रीज में अच्छा खासा कंपटीशन चल रहा है, यूएस और चाइना में अच्छा खासा कंपटीशन चल रहा है, ठीक है। दोनों ही यहाँ पर यूएस, यूएस ने एक बात और बोली, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की बात करते हुए यूएस ने बोला कि freedom of navigation of dispute तो बिल्कुल ही चाइना नहीं मानता है, पूरा साउथ चाइना सी चाइना कहता है ये हमारा चाइना सी है, ठीक है, एक सीरियस थ्रेट है फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के लिए। और यूएस ने इसके बाद कहा कि अगर इसी तरीके से कंटिन्यू रहा बीजिंग का एग्रेशन, तो उससे कहीं ना कहीं आप देखें जिस तरीके साउथ चाइना सी में वो अपनी मोनोपोली दिखाता है, उस तरीके तीन ट्रिलियन बर्ड्स का हर साल नुकसान होता है ड्यू टू सिर्फ चाइना के कारण, चाइना की जो पॉलिसी है कि साउथ चाइना सी चाइना के उसमें आता है। साथ ही साथ यहाँ पर ब्लिंकन्स ने एक और पॉइंट यहाँ पे हाईलाइट किया। ब्लिंकन्स ने कहा बेसिकली अगर आप 2016 की इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल की भी अगर आप रूलिंग देख लेते हैं तो वहां पे भी क्लियरली रिजेक्ट कर दिया गया था कि China, South China Sea basically open sea है, does not belong to China. तो पर चाइना एक पावरफुल कंट्री है, चाइना ने इग्नोर कर दी बात को, नहीं माना गया।
इसके बाद यहाँ पर देखते हैं बीजिंग इज इन्वेस्टिंग है। बीजिंग भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है। साथ ही साथ बीजिंग ने इतना ज़्यादा इन्वेस्ट कर रखा है कंबोडिया, लाओस में। ये चाइना के एक ऐसे पार्टनर हैं कि कहीं ना कहीं एशियान की यूनिटी पर भी सवाल उठा देते हैं। अगर वहाँ पे एशियन कंट्रीज में चाइना के खिलाफ बात होती है तो कंबोडिया और लाओस एक ऐसे फेथफुल पार्टनर हैं चाइना के, जो वो उस यूनिटी की भी केयर नहीं करते, एशियन यूनिटी की, वो चाइना के लिए खड़े हो जाते हैं। इसके बाद इंडोनेशिया हो गया, वियतनाम हो गया, यहाँ पे भी चाइना का बहुत ही ज़्यादा दबदबा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रही है। इसलिए यहाँ पर मिस्टर ब्लिंकिन ने कहा कि यूएस बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है और कमिटमेंट करता है यहाँ पर कि वहाँ पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर पर पैसा इन्वेस्ट करेगा, पोर्ट्स, रोड्स, ठीक है, पावर ग्रिड्स, ब्रॉडबैंड, इन सारी चीज़ों पर इन्वेस्टमेंट करेगा। आगे चर्चा करते हुए ब्लिंकन कहते हैं कि क्वाड मेंबर्स जो चाइना यूएस के मेंबर्स हैं, यूएस के साथ काम करते हैं, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, अगर आप इनके साथ भी क्वाड मेंबर्स की भी देखें, ओके, जो यूएस ग्रुप है बेसिकली पूरा एक इंडिया ग्रुप है आपका, वहां पे भी 48 बिलियन डॉलर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किए गए हैं इन गवर्नमेंट्स के द्वारा कि वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। तो आप कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि यूएस कितना ज़्यादा इंटरेस्टेड है आपके साउथ साउथ ईस्ट एशिया में, ओके, एशियन कंट्रीज में, और कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपके साथ काम करने के लिए इंटरेस्टेड है। इस तरीके की बात ब्लिंकन के द्वारा की गई। इसके बाद यूएस ने कमिटमेंट भी की कि वो और ज़्यादा फोकस करेगा ट्रेड को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज किया जाए, टेक्नोलॉजी अपलिफ्टमेंट हो, decarbonisation, green energy, clean energy को यहाँ पर लाया जा सके। तो कहीं ना कहीं ये पूरा आर्टिकल क्या दिखाते हैं, पूरा आर्टिकल यहाँ पर दिखा रहा है कि यूएस और चाइना ने यहाँ पर किस तरीके से एशियन कंट्रीज में अपना अपना मतलब बेसिकली कितना इंपॉर्टेंस है एशियन कंट्रीज की, इस स्पीच से यहाँ पर समझ में आता है जो ब्लिंकन ने साउथ ईस्ट एशियन नेशंस में जाकर दी। अब इसके बाद ये आता है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं एशियन कंट्रीज को ये समझना होगा, कंक्लूजन में ये दिया गया है यहाँ पर एशियन कंट्रीज को ये समझना होगा कि एशियन कंट्रीज अगर यूनाइटेड रहते हैं, साथ में रहते हैं, तो चाइना की तरफ से भी उन्हें बहुत कुछ मिल सकता है और यूएस की तरफ से भी उन्हें बहुत कुछ मिलेगा। लेकिन जैसे कि लाओस, कंबोडिया, ये यूनिटी का भी, एशियन यूनिटी पर भी सवाल उठा देते हैं, कहीं ना कहीं टूटने की कगार पे आ जाता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होगा आपके एशियन कंट्रीज़ के लिए। इससे क्या होगा, इससे कहीं ना कहीं आप देखें जिस तरीके से ब्लॉक्स क्रिएट हो जाएंगे, कुछ एशिया यूएस की तरफ होंगे, कुछ चाइना की तरफ होंगे। गाइस ये पूरा हिंदू का आर्टिकल से, ये दो ही आर्टिकल्स आज इंपॉर्टेंट थे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को। And thank you so much guys. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड जरूर करें।